Yes, greetings of the day students, you are welcome at Taran Classes YouTube channel. आज हम करने जा रहे हैं transformationofsentences, जो कि फर्स्ट ग्रेड इंग्लिश के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सेकंड ग्रेड इंग्लिश के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 12th English इलेक्टिव और 11th English इलेक्टिव के बोर्ड एग्जाम में भी ये टॉपिक 8 मार्क्स का आता है और RBSE 11th और 12th के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनके एग्जाम में भी ये पूछा जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं transformationofsentences। मैंने पूरी कोशिश की है कि इस वीडियो में आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाए, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स लिए हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। फिर भी अगर किसी तरह की कोई कमी रह जाती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस कि किस तरह से एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, किस किस बेस पे पूछेगा। In English there are mainly three types of sentences. जो सेंटेंस हैं हमें उनका ट्रांसफॉर्म करना होता है उनको, तो इससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि सेंटेंस कितनी तरह के होते हैं। सिंपल सेंटेंस होता है, कंपाउंड सेंटेंस होता है और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है। मेजर प्रॉब्लम इसी में आपको चेंज करने में आती है, तो ध्यान से सुनते जाइएगा और देखते जाइएगा स्क्रीन पे। A simple sentence has one clause. Simple sentence में वन क्लॉज होता है, या फिर अगर आपको क्लॉज वर्ड से समझ नहीं आ रहा है तो आप ये समझ लीजिए कि इसमें वन वर्ब और वन सब्जेक्ट होता है, मेन वर्ब इसमें एक होती है। और complex sentence has one main clause and one और मोर सबॉर्डिनेट क्लॉज। इसमें मेनली दो मेन वर्ब होती है, ठीक है, पर्सन एक भी हो सकता है, बट इसमें जो मेन वर्ब है वो दो होती हैं, जिसमें एक तो प्रिंसिपल क्लॉज में आती है और दूसरी सबॉर्डिनेट क्लॉज में। मतलब इसमें दो तरह के, एक तरह से हम कहें तो दो शॉर्ट सेंटेंसेस होती हैं, इसमें से मेन होता है उसका, उसके बिना दूसरे का मीनिंग क्लियर नहीं हो पाता है, है ना, इसलिए हम एक को मेन और दूसरे को सबॉर्डिनेट कहते हैं। हम सिंपल लैंग्वेज में अगर समझें तो सबॉर्डिनेट क्लॉज कई बार स्टूडेंट्स को समझ नहीं आता है कि ये क्या है। और compound sentence has more than one main clause. अब जो कंपाउंड सेंटेंस होता है इसमें जो दो पार्ट होती हैं मेन सेंटेंस के, है ना, वो दोनों ही मेन होती हैं, दोनों की वैल्यू जो है वो सेम होती है, कोई सबॉर्डिनेट नहीं होता, कोई मेन नहीं होता, है ना, दोनों की ही सेम वैल्यू होती है। transformationofsentences, हम किस तरह से ट्रांसफॉर्म करते हैं सेंटेंसेस को। We can change a simple sentence in a compound sentence और अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। एग्जामिनर हमसे पूछ सकता है कि हमें सिंपल सेंटेंस से कंपाउंड सेंटेंस बनाइए या तो या फिर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाइए। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि कंपाउंड सेंटेंस क्या है और कॉम्प्लेक्स क्या है।
This is usually done by expanding a word or phrase into a clause. ये कैसे करते हैं हम? सिंपल सेंटेंस को हम किस तरह से कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड सेंटेंस में चेंज कर कर सकते हैं। इसके लिए हम या किसी वर्ड को या फ्रेज को या क्लॉज को हम क्या करते हैं, उसको बढ़ा चढ़ा के लिखते हैं, थोड़ा, है ना, बड़ा करके लिखते हैं एक्सपेंडेड फॉर्म में। In the same way we can change a complex or compound sentence in a simple sentence. इसी तरह से हम उसको शॉर्ट करके किसी क्लॉज वगैरह को एक सिंपल सेंटेंस बना देते हैं। ये आपको बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूँगी मैं अभी। This is done by reducing a clause into a word or phrase. मतलब किसी क्लॉज को हम छोटा करके किसी वर्ड या फ्रेज में लिखते हैं। Transformationofsentences, ये एक सेंटेंस के थ्रू आपको बता रही हूँ। It is too late to start a new lesson. करें कि हमें नया लेसन शुरू करने में बहुत देरी हो गई, मतलब ये सही टाइम नहीं है कि हम नया लेसन स्टार्ट करें, हमें इसे पहले ही कर देना चाहिए था, है ना। तो इस सेंटेंस को समझिए। As you can see this sentence है just one clause and therefore it is a simple sentence. इसमें एक ही क्लॉज है, एक ही मेन वर्ब है। It is too late to start a new lesson. इसमें जो हमारी हेल्पिंग वर्ब स्टार्ट हुई है, जो सेंटेंस को फ्रेम करने में मेन रोल प्ले कर रही है, वो क्या है, देखो इज, है ना। टू लेट, टू स्टार्ट वाली जो वर्ब आई है टू स्टार्ट, ये तो क्या है, इन्फिनेटिव है, नॉन फाइनाइट वर्ब जिसको हम कह देते हैं, और न्यू लेसन हमारा यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो इस तरह से होता है एक simple sentence. The number of clauses in a sentence is equal to the number of finite verb in it. हमें नॉन फाइनाइट वर्ब को नहीं देखना होता है कि कितने बार आई है। फाइनाइट वर्ब एक सेंटेंस में एक फाइनाइट वर्ब भी हो सकती है, एक इनफाइनाइट वर्ब यानी कि नॉन फाइनाइट वर्ब हो सकती है। जो टू लग के या I N G लग के अपना अलग मीनिंग देती हैं वो होती हैं non finite verb. Note that to infinitives and I N G forms are non finite verbs. ये नॉट नहीं है, नॉन है। देखो अगर आपको इन्फिनेटिव्स ध्यान से करने हैं ना कि फाइनाइट वर्ब क्या होती है, नॉन फाइनाइट वर्ब क्या होती है, तो इसी channel Taran Classes YouTube channel पे मैंने वर्ब नाम से एक टॉपिक करवाया हुआ है, उसमें ये एक्सप्लेन किया हुआ है। तकरीबन वो 10 से 15 मिनट की वीडियो है, उसको देख लीजिएगा। आपका ये finite, non finite, infinitives to infinitive, ये पूरे का पूरा चक्कर जो है ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो उसको देख लीजिएगा एक बार। चलिए अब हम देखते हैं interchange of the degree of comparison. किस तरह से हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। कई बार हमसे वो डिग्री चेंज करवाता है कि सुपरलेटिव में है तो हमें उसको कंपैरिजन डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री में या फिर पॉजिटिव डिग्री में लेना होता है। Interchange of affirmative and exclamatory sentence को एफर्मेटिव बनाइए या फिर एक्सक्लेमेटरी बनाइए, है ना।
Interchange of affirmative and negative, negative और पॉजिटिव सेंटेंस भी बनवा सकता है आपसे। Conversion of simple sentences to compound sentence, compound या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में भी बनवा सकता है। या फिर आपको वो ये भी कह सकता है कि टू को चेंज करके आप लोग सो that लगा के सेंटेंस बनाइए, है ना। ट्रांसफॉर्मेशन का मीनिंग है कि आपका मीनिंग चेंज ना हो सेंटेंस का, उसकी सिर्फ फॉर्म चेंज हो। अब देखिए, चलिए हम सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। Interchange of the degrees of comparison, पहले डिग्री के बेस पे ट्रांसफॉर्मेशन देख लेते हैं। I am as strong as he. अब देखो स्ट्रॉन्ग जो है ये पॉजिटिव डिग्री है, स्ट्रॉन्गर इसकी कंपैरेटिव डिग्री है और स्ट्रॉन्गेस्ट इसकी सुपरलेटिव डिग्री है। अगर हम आमतौर पे देखें तो हम कहते हैं कि सिंपल डिग्री, ई आर वाली कंपैरेटिव डिग्री और एस टी वाली सुपरलेटिव डिग्री होती है। तो ये सेंटेंस है I am as strong as he, मैं इतना स्ट्रॉन्ग हूँ जितना कि वह है। अब देखो इसका मतलब हमें, हमें वो क्या कह रहा है कि इसको कंपैरेटिव में चेंज कीजिए, चाहे वो नेगेटिव बने, इंटेरोगेटिव बने, कुछ भी बने, बस हमें डिग्री कंपैरेटिव यूज़ करनी है और हमारा मीनिंग सेम रहना चाहिए, है ना। तो देखो कम, इसमें कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करके हमने सेंटेंस क्या बनाया, he is not stronger than I, वो मेरे से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर नहीं है, वो मेरे से ज़्यादा ताकतवर नहीं है। तो हमारा पहले वाले का मीनिंग क्या था, I am as strong as he, मतलब ही और मैं, मैं और वह दोनों एक जैसे ताकतवर हैं। नीचे वाले का मीनिंग क्या है कि वो मेरे से ज़्यादा ताकतवर नहीं है, it means मेरे जितना है। अगला सेंटेंस देखिए, no other metal is as useful as iron. वो कह रहे हैं कि लोहे के जितना यूज़फुल कोई भी मेटल नहीं है। दूसरा है iron is more useful than any other metal, iron किसी भी दूसरे मेटल से ज़्यादा यूज़फुल है। देखो पहले सेंटेंस का मीनिंग क्या था कि कोई भी मेटल आयरन के जितना यूज़फुल नहीं है, इट मीन्स आयरन ज़्यादा यूज़फुल है दूसरों से। तो फिर दूसरे में हमने क्या कहा, मोर यूज़, मतलब कंपैरेटिव, ये कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ किया और सेंटेंस क्या बना, iron is more useful than any other metal, iron दूसरे मेटल से ज़्यादा यूज़फुल है। और अगर हमें सुपरलेटिव बनाना है तो हम क्या बनाएंगे, iron is the most useful of all metals. देखो अदर करेंगे, एनी अदर है ना, तो हमें कंपैरेटिव का यूज़ करना होता है। कंपैरेटिव में हम then का यूज़ करते हैं और सुपरलेटिव में the most useful of all metals. तो ध्यान रखिएगा जब दो तीन या बाकी जितनों के साथ भी कंपैरिजन हो बट सभी के साथ कंपैरिजन न हो तो कंपैरेटिव डिग्री होती है, ठीक है। अगर हम डायरेक्ट कहें कि मैं लंबा हूँ तो हमें नहीं पता किससे कम लंबा है किससे ज़्यादा लंबा है, तो ये पॉजिटिव डिग्री है। अगर मैं कहूँ कि मैं दो लड़कों से ज़्यादा लंबा हूँ या मैं दस से ज़्यादा लंबा हूँ या मैं सौ से ज़्यादा लंबा हूँ तो कंपैरेटिव आएगी। अगर मैं ये कहूँ कि मैं सभी से ज़्यादा लंबा हूँ तो सुपरलेटिव आएगी, ठीक है।
Interchange of degrees of comparison. अब कंपैरिजन की डिग्रीज को किस तरह से इंटरचेंज करती हैं, उनका मीनिंग चेंज हुए बिना। Helen was more beautiful than any other woman. अगर हम कहें कि हेलन बाकी लेडीज़ से ज़्यादा सुंदर है, ठीक है, सभी का नेम नहीं लिया है इसने, उसने कहा है हेलन बाकी लेडीज़ से ज़्यादा सुंदर है। तो दूसरा सेंटेंस उसने क्या बना दिया, no other woman was so beautiful as Helen, दूसरी कोई भी लेडी इतनी सुंदर नहीं थी जितनी कि हेलन। तो यहाँ क्या है, सो और एज का यूज़ किया है और इसमें ओनली ब्यूटीफुल का यूज़ किया। देखो ब्यूटीफुल क्या है, सिंपल डिग्री है, पॉजिटिव डिग्री है, और मोर ब्यूटीफुल कंपैरेटिव में आ गया है ना। The airplane flies faster than birds, जो एयरप्लेन है वो बर्ड्स से ज़्यादा तेज़ी से उड़ता है। अब देखो फास्टर मतलब तेज़ी से, और कंपैरिजन किया गया है बर्ड्स के साथ। किसी के साथ कंपैरिजन हुआ है, सबसे ज़्यादा बेस्ट तो नहीं कहा उसने, ये तो नहीं कहा सबसे ज़्यादा तेज़ है, उसने कहा है कि बर्ड्स से ज़्यादा तेज़ उड़ता है एरो एयरप्लेन। दूसरे सेंटेंस में देखो, birds don't fly as fast as airplane, जो बर्ड्स है वो एयरप्लेन के जितना तेज़ नहीं उड़ सकते। इसका मतलब एयरप्लेन इनसे ज़्यादा उड़ता है, हमारा मीनिंग भी चेंज नहीं हुआ और सेंटेंस का फॉर्म जो है वो चेंज हो गया। डिग्री देखो कंपैरेटिव की जगह पे सिंपल लगा दी है हमने। थर्ड सेंटेंस देखिए, Hyderabad is one of the biggest of Indian cities. Hyderabad भारतीय सिटीज़ में सबसे बड़ा है, और सबसे बड़ी सिटीज़ में एक है, है ना। One of the biggest of Indian cities, India की जो सबसे बड़ी सिटीज़ हैं उनमें से एक है। इसका मतलब क्या है कि बहुत ही कम सिटीज़ इतनी बड़ी हैं जितना हैदराबाद है, तभी तो उसने कहा है ना वन ऑफ द. तो very few Indian cities are as big as Hyderabad, तो बहुत कम इंडियन सिटीज़ ऐसी हैं इतनी बड़ी हैं जितनी कि हैदराबाद। तो देखो इसमें क्या हुआ है, सिंपल यूज़ हुआ है बिग, और हैदराबाद वाले ऊपर वाले सेंटेंस में बिगेस्ट यूज़ हुआ है, है ना। तो हमें क्या है कि सबसे बड़ा भी नहीं है, उसने ये भी नहीं कहा कि वो सबसे बड़ा है, बट उसने कहा कि जो बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं उनमें से एक है। It means बहुत कम सिटीज़ ऐसी हैं जो हैदराबाद के जितनी बड़ी हैं। हमने क्या किया, पॉजिटिव डिग्री यूज़ कर दी big. Some beans are as nutritious as meat, कुछ बीन्स इतने न्यूट्रियस होते हैं जितना कि मीट। तो क्या है, meat is not more nutritious than some beans, जो मीट है वो कुछ बीन्स से ज़्यादा न्यूट्रियस नहीं है, मतलब कुछ बीन्स इसके इक्वल न्यूट्रियस भी हैं। मीनिंग चेंज नहीं हो रहा है ना दोनों सेंटेंसेस में। तो आपको ध्यान रखिएगा, ये वीडियो आपके एग्जाम्स में जो एट सेंटेंस पूछे जाते हैं उसके लिए ये रामबाण सिद्ध होगी, इसको बहुत अच्छी तरह से कर लीजिएगा।
Akbar was one of the greatest of Indian kings. जो अकबर है, जो ग्रेटेस्ट इंडियन किंग्स थे उनमें से एक है। तो हम क्या कहेंगे? Akbar was greater than most other Indian kings, मतलब ज़्यादातर, मोस्ट का मतलब है ज़्यादातर, वो ज़्यादातर इंडियन किंग्स से ग्रेटर था। ग्रेटर मतलब ग्रेट, ग्रेटर, ग्रेटेस्ट। अब उसने ऊपर वाले में सुपरलेटिव यूज़ किया है कि he was one of the greatest, जो सबसे महान किंग्स थे उनमें से एक था। दूसरे में क्या कहा गया है कि अधिकतर इंडियंस से वो ज़्यादा ग्रेटर था, है ना। सभी के साथ तो कंपैरिजन नहीं किया गया, तो हमने क्या यूज़ किया? Comparative degree. Interchange of affirmative and exclamatory. Exclamatory क्या होता है? जिसमें हम हैरान हो जाते हैं कि हाँ बहुत ज़्यादा सुंदर है, अरे वाह कितना सुंदर है, या कितनी काली रात है, कितना सुंदर फूल है, है ना, कितनी तेज़ धूप है। How beautiful this garden is, last में साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, वाह ये गार्डन तो बहुत सुंदर है। तो हम एफर्मेटिव मतलब सिंपल में क्या कहेंगे? This garden is very beautiful, ये बाग बहुत सुंदर है, ठीक है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कब आता है? जब किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है, चाहे किसी को सुख है, चाहे किसी को खुशी है, चाहे किसी को गमी है। How nice Dhoni played, हम हैरान हो जाते हैं ना, वाह धोनी तो बहुत अच्छा खेला है। तो हमें क्या बताना है? धोनी प्लेड रियली नाइस या धोनी प्लेड वेरी वेल, दोनों में से कोई भी। What a tasty ice cream, ice cream कितनी टेस्टी है, तो हम इसको क्या कहेंगे? Ice cream is extremely tasty या फिर ice cream is very tasty, ठीक है। जैसे भी टेस्टी की स्पेलिंग यहाँ मिस्टेक है, T A S T Y आएगा। Interchange of affirmative and negative, मतलब सिंपल सेंटेंस से पॉजिटिव से नेगेटिव कैसे बनाएंगे। ब्रूटस लव्ड सीज़र, जो ब्रूटस है वो सीज़र को लव करता, लव किया उसने, तो हम क्या कहेंगे? Brutus was not without love for Caesar. जो ब्रूटस है वो सीज़र के लव के बिना नहीं रह सकती थी, रह सकता था, ठीक है। वॉज नॉट विदाउट लव मतलब ऐसा नहीं है कि वो लव नहीं करता था, लव करता था ब्रूटस। नेगेटिव है। They are not happy in life, वो अपनी लाइफ में खुश नहीं है, तो हम क्या लिखेंगे? They are unhappy in life. Positive ही तो बनाना है ना नेगेटिव से। नेगेटिव क्या है? They are not happy in life, वो अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं है। तो हमें पॉजिटिव बनाना है तो हम क्या करेंगे? They are unhappy in life. क्या है कि हैप्पी जो एडजेक्टिव है उसको हमने दूसरे एडजेक्टिव में, नेगेटिव एडजेक्टिव में चेंज कर दिया। I was doubtful whether it was you, वो कह रहा है कि मुझे शक था कि ये तुम ही हो, तो आगे क्या कहेंगे? I was not sure, मैं श्योर नहीं था कि इट वाज यू, मतलब मैं श्योर नहीं था कि ये तुम ही हो। हो गया ना। नेगेटिव तो क्या था, एफर्मेटिव तो क्या था कि मुझे शक था कि ये तुम हो या नहीं हो, है ना। तो नेगेटिव में उसने कह दिया कि I am not sure, मैं श्योर ही नहीं था, मतलब शक तो वही रह गया ना जब श्योर नहीं है तो।
Second example everybody was present हर कोई प्रेजेंट था। तो हम क्या कहेंगे? नो बडी इज़ एबसेंट कोई भी एबसेंट नहीं था। नो बडी वॉज़ एबसेंट आएगा। ठीक है? जिस पास्ट में है अगर हमारा सेंटेंस क्वेश्चन तो आंसर भी पास्ट में। एवरीबडी का हम नेगेटिव क्या बनाएँगे? नो बडी से। एफर्मेटिव में ऑल चीयर्ड सभी ने खुशी मनाई। तो हम क्या कहेंगे? There was no one present who did not cheer मतलब वहाँ ऐसा कोई भी नहीं था जिसने खुशी नहीं मनाई। There was no one present कोई भी ऐसा वहाँ नहीं था who didn't cheer जिसने चीयर नहीं किया। इसी तरह से हम नेगेटिव को पॉजिटिव में कर सकते हैं, पॉजिटिव को नेगेटिव में कर सकते हैं, है ना? यही अपोजिट केस में चला जाएगा। आगे देखिए interchange of affirmative and negative sentences he failed to notice me when he came in जब वो अंदर आया तो उसने मुझे नोटिस नहीं किया। मतलब मुझे नोटिस करने में असफल रहा। तो इसी का हम नेगेटिव देखिए क्या करेंगे। He did not notice me उसने मुझे नोटिस ही नहीं किया when he came in failed हमने क्या किया? जो वर्ड ही नेगेटिव को शो कर रहा है फेल असफल है तो अपने आप में ही है ना नेगेटिव बट हमने तो जो फॉर्म है सेंटेंस की वो तो एफर्मेटिव ही रखी है ना तो उसी से नेगेटिव बना दिया he did not notice everybody will admit that he did his best हर कोई ये मानेगा कि उसने अपनी बेस्ट कोशिश की। तो हम क्या कहेंगे? नो बडी will deny कोई भी इस चीज़ से डिनाई नहीं करेगा कि ही did his best उसने अपना बेस्ट किया। डिनाई नहीं करेगा it means admit करेगा। ठीक है? हमें सिर्फ़ सेंटेंस के फॉर्म चेंज करनी होती है, हम इसकी मीनिंग को चेंज नहीं करते ट्रांसफॉर्मेशन में। जब हमें चेंज करने को कहा जाए, तब हम मीनिंग को चेंज कर सकते हैं। Only a millionaire can afford such luxuries इस तरह की लग्जरीज को सिर्फ़ जो मिलियनेयर है, अरबपति है, वही एफर्ड कर सकता है। तो हम क्या कहेंगे? None a millionaire none but a millionaire can afford such luxuries वो कह रहा है, कोई और नहीं बट अ मिलियनेयर जो है, अरबपति जो है, वो इन लग्जरीज को एफर्ड कर सकता है। ओनली वाले मोस्टली सेंटेंसेस अगर नेगेटिव में करनी हो तो हमें नन बट का यूज़ करना होता है। Every man makes mistakes sometimes हर कोई कभी ना कभी गलती कर लेता है। तो हम क्या कहेंगे? एवरी मैन है तो इसका कहेंगे there is no man there is no man who does not make mistake sometimes ऐसा कोई पर्सन नहीं है जिसने कभी कभार गलती नहीं की हो। ठीक है? I care very little what he says about me मतलब कह जो कुछ भी वो मेरे बारे में कहता है, मैं उसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करता। तो हम कहेंगे I don't care what he says about me जो मुझे वो कहता है, उसकी ज़्यादा केयर नहीं करता। ये नेगेटिव फॉर्म हो गई और I care very little very little मतलब ना के समान, अपने आप में ये हो गया नेगेटिव बट उसने वर्ड्स नेगेटिव यूज़ नहीं किया। अब है सिंपल से कंपाउंड बनाना। इन सेंटेंसेस को थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान से देख लीजिएगा, हर तरह के कंपटीशन कम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। We must work very hard to up for the lost time.
अब इसका कंपैरेटिव देखिए, पहले तो देखिए कि इसमें सिंपल सेंटेंस की आपको पहचान कैसे होती है। He must work must work क्या है? मस्ट हेल्पिंग वर्ब है वर्क हमारी मेन वर्ब है। वेरी हार्ड बहुत ज़्यादा मेहनत करना, किसी to up for the lost time जो टाइम निकल गया उसके लिए, है ना? मेन वर्ब क्या है? देखो यहाँ वर्क मेन वर्ब एक ही है और हमारा सब्जेक्ट एक है। अब कंपाउंड में देखिए he must work very and make up for the very hard word लिखना मैं भूल गई। He must work very hard उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है and make up for the lost time अब देखो, जो अगर हम एंड को हटा दें तो दूसरा जो सेंटेंस बनता है he make up for the lost time तो ये भी सेंटेंस पूरा है अपने आप में, और जो पहले वाला है he must work very hard ये भी कंप्लीट है। तो जब दो सेंटेंस टोटल टोटल कंप्लीट बनते हों सिर्फ सब्जेक्ट को छोड़ के और एंड वगैरह से जुड़े होते हैं, अगर हम ये सब्जेक्ट जो है ही एंड को हटा के वहाँ ही सब्जेक्ट दे दें दूसरे सेंटेंस को, जिसको हम दूसरा क्लॉज कह देते हैं, तो ये भी अपना कंप्लीट मीनिंग देता है। सिंपल भाषा में समझिए, क्लॉज को भूल जाइए अगर आप लोगों को सिंपली ऐसे समझ नहीं आता। तो मान लीजिए he must work very hard, ये एक सेंटेंस है, एंड को हटा दिया, he make up for the lost time, ठीक है, ये पूरा सेंटेंस बन गया। मतलब कोई एक दूसरे पे डिपेंड नहीं है, यहाँ दोनों अपना अपना टोटल मीनिंग दे रहे हैं। It means ये क्या है, कंपाउंड सेंटेंस है। In spite of his hard work he did not succeed, अपनी इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बावजूद भी वो सफल नहीं हुआ। अब देखो आपको कैसे पता चलेगा कि ये सिंपल है, आपको देखना है कि यहाँ सब्जेक्ट कहाँ है, पहले तो ही है, मेन वर्ब कहाँ है, डिड नॉट सक्सीड, डिड क्या है, हेल्पिंग वर्ब, और सक्सीड सफल होना, ठीक है, ये मेन वर्ब आ गई। तो ये बाकी क्या है, बाकी तो हमारा सिंपल क्लॉज बचा है, ठीक है, फ्रेज कह सकते हो। तो ये क्या हुआ, सिंपल सेंटेंस हुआ। अब इसका कंपाउंड बनाना है। ही वर्कड हार्ड, उसने बहुत मेहनत की, but did not succeed, but वो सफल नहीं हुआ। अब आपको कैसे पता चलेगा कंपाउंड है, चलिए परख के देखते हैं। ही वर्कड हार्ड, एक सेंटेंस कंप्लीट, कोई किसी पे डिपेंड नहीं है, येट को हटा देते हैं और फिर ही सब्जेक्ट लगा लेते हैं। ही डिड नॉट सक्सीड, वो सफल नहीं हुआ, नहीं हुआ तो ना सही, है ना। तो पूरा पूरा जब दोनों क्लॉज ही मेन होते हैं, दोनों में से कोई भी एक दूसरे पे डिपेंड नहीं होता है, तो वहाँ क्या होता है, कंपाउंड सेंटेंस बन जाता है। Conversion of simple sentence to compound sentence. Little J sat in a corner eating his Christmas cake. जो लिटिल जे है कॉर्नर में बैठकर ईटिंग हिज क्रिसमस केक, वो अपना क्रिसमस केक खा रहा है।
सॉरी खाया। Little J sat in a corner, जो लिटिल जे है वो एक कॉर्नर में बैठ गया, ईटिंग हिज क्रिसमस केक, अपने क्रिसमस केक को खाकर। ये क्या है? ये तो एक फ्रेज आ गया, eating his Christmas cake, Christmas cake को खाकर, ठीक है। ये यहाँ ईटिंग क्या है? ये पार्टिसिपल है। अब सेंटेंस हमारा इतने बन रहा है, little J sat in a corner, little J एक कॉर्नर में बैठ गया। आगे तो हमें सिंपल फ्रेज दिया हुआ है ये, तो हम क्या बनाएंगे? Little J sat in a corner, little J corner में बैठ गया, and ate his Christmas cake, और उसने अपना क्रिसमस केक खा लिया। कंपाउंड बन गया। He must resign on pain of public dismissal, he must resign और he will be publicly dismissed, ठीक है। और देखो दोनों का अलग अलग मीनिंग निकल के आ रहा है कि वो रिजाइन देगा या फिर वो क्या होएगा, पब्लिकली डिसमिस हो जाएगा। Owing to drought the crop is short, सूखे को देखते हुए जो हमारी क्रॉप है वो बहुत थोड़ी हुई। There is drought and so the crop is short, यहाँ सूखा पड़ गया था इसलिए जो क्रॉप है वो कम है, शॉर्ट है, छोटी है। The men had not completed their work by sunset, उन लोगों ने सनसेट तक अपना वर्क कंप्लीट नहीं किया था। द सनसेट एंड येट, वो कह रहे द सनसेट, सूर्य अस्त भी हो गया, एंड येट और फिर भी the men had not completed their work, उन्होंने अपना वर्क कंप्लीट नहीं किया। और देखो येट को हटाएंगे तो डायरेक्ट हमारा सेंटेंस बन रहा है the men had not completed their work, और फर्स्ट भी कंप्लीट बन रहा है द सनसेट, सूर्यास्त हो गया। In spite of several efforts he failed, बहुत सारे एफर्ट करने के बावजूद भी हो, वो फेल हो गया। तो हम क्या कहेंगे, ही मेड सेवरल एफर्ट्स, उसने बहुत से एफर्ट किए और वो फेल हो गया। बट फेल्ड, अब तो ये कंपाउंड सेंटेंस बन गया, बट को हटा देंगे तो हमारा क्या बनेगा, ही फेल्ड, वो फेल हो गया, तो भी हमारा सेंटेंस कंप्लीट है। मतलब कंपाउंड ऐसा होता है जिसमें सब्जेक्ट एक भी हो सकता है बट वर्ब दो होती हैं, उसमें मेन वर्ब दो होती हैं कंपाउंड में। Conversion of simple sentence to complex. He confessed his crime, उसने अपने क्राइम को मान लिया, कन्फेस कर लिया। तो हम क्या है, ही कन्फेस्ड दैट, उसने कन्फेस किया कि ही वॉज गिल्टी, कि वो गलत था। अब उसमें क्या है, ही कन्फेस्ड, उसने मान लिया। क्या मान लिया? अब हमारी जो अंदर का क्वेश्चन है क्यूरियोसिटी है वो निकल के आती है ना कि हमारे पास पूरा मीनिंग है ही नहीं। अब देखो ही वॉज गिल्टी, ये तो सेंटेंस कंप्लीट है, बट ही कन्फेस्ड, अगर मैं आपको कहूँ कि आई कन्फेस, मैंने मान लिया, तो आपका आगे से क्वेश्चन क्या होगा कि मैडम क्या है ना, मतलब टोटल मीनिंग नहीं है इसका। दूसरा जो है ही वॉज गिल्टी, ये प्रिंसिपल क्लॉज है, ही कन्फेस्ड दैट ये क्या है, सबॉर्डिनेट है। मतलब जिसमें एक मेन और एक सबॉर्डिनेट क्लॉज होता है वो क्या होता है, complex sentence. Only Pakistan are admitted here, अब ये सिंपल सेंटेंस है, इसका कॉम्प्लेक्स देखिए if you are not a Pakistani अगर आप पाकिस्तानी नहीं हो you can not be admitted here तो तुम यहाँ नहीं आ सकती। The management is thoroughly bad the management is as bad as it could be कह रहे कि मैनेजमेंट इतनी बुरी है जितनी ये हो सकती थी मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बुरी हो गई। एग्जाम्पल है conversion of simple sentence to complex इसमें भी ये सेंटेंस दिए हुए हैं, आप लोग रीड कर लेना, वरना बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, आप लोग भी अक जाओगे। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और ये कोशिश करके देखना इन सेंटेंसेस में से जो भी सेंटेंस आपको ना समझ आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अब देखिए ये दूसरा इसमें जब वे चेंज हुआ, देखिए the nature of the sentence can be changed without changing the meaning of the sentence कैसे? Sentence containing the adverb too ऐसे सेंटेंसेस जिसमें टू एडवर्ब होता है। My friend is too rich to be helped मेरा फ्रेंड इतना रिच है कि वो हेल्प कर सकता है। You can see how the transformationofsentences containing the adverb too takes place without changing the meaning of the sentence. कैसे? My friend is so rich that he can not be helped मतलब हम लोगों को उसकी हेल्प करने की नीड नहीं है या फिर वो किसी की हेल्प कर सकता है। टू बी हेल्प्ड मतलब हमें उन लोगों की हेल्प करने की नीड नहीं है, वो काफ़ी रिच पहले से ही वो काफ़ी रिच है। ये तो थोड़े इजी होती हैं sentences. The news is too good to be true मतलब हम कहते हैं कि ये जो आप तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी मतलब बढ़ा चढ़ा के प्रेज करते हो, हम किसी को बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि ऐसा ऐसा बटरिंग बहुत ज़्यादा करते हैं तो हमें अपने मन में डाउट होने लगता है, वही उसी टाइप का सेंटेंस है ये। The news is too good to be true मतलब ये एक लिमिट से बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है तो मुझे नहीं लगता कि ये सच होगी। तो क्या है? The news is so good that it can it can not be true तो ये सही तो नहीं हो सकती। जब हमें टू को चेंज करना होता है तो हम क्या यूज़ करते हैं? सो that में भी चेंज कर सकते हैं। He is too proud to beg मतलब वो इतना ज़्यादा प्राउड है उसमें कि वो भीख तो नहीं मांगेगा। हम कहेंगे he is so proud that he will not beg उसमें इतना अहम है कि वो भीख नहीं मांगेगा। He is never too late to mend वो कह रहा है कि वो इतनी देरी कभी भी नहीं करता कि उसको सुधारा ना जा सके, उसको ठीक नहीं किया जा सके, है ना? He is not so late that it can not be mended तो हम टू को कैसे चेंज कर सकते हैं? सो और दैट का यूज़ करके। तो ये नीचे वाले थ्री फोर सेंटेंसेस आपको अपने आप करने हैं।
तो अभी देखिए, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस चैनल पे अब से ट्वेल्थ और इलेवेंथ इलेक्टिव के और आरबीएससी के वीडियोस भी डालूँगी मैं इस पर और आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर वीडियो आपको ज़रा से भी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी और नेक्स्ट टॉपिक आपको कौन सा चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में, यूट्यूब पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। Thank you and have a nice day.